फ्रेंड्स, आज मैं दिखाऊंगी कोई भी ब्लाउज पहनने के बाद ये जो बैक साइड है यहाँ पे फैब्रिक आपका ऊपर की तरफ अगर इस तरह से उठ जाता है तो कटिंग करते वक्त आपको किस तरह से ये काट करना है। तो इसमें देखिए blouse cutting karte waqt आपको सिर्फ फोर स्टेप फॉलो करना है। सबसे पहले देखिए आपको ब्लाउज की लंबाई हमेशा सही तरीके से लेना है। जितना ब्लाउज का लंबाई है जिसको जितना चाहिए उसी हिसाब से लेना है। हो सके तो आप एक सूता ज़्यादा लीजिएगा, लेकिन कम नहीं होना है। अगर कम होता है उस टाइम पे ब्लाउज पीछे की तरफ से ऊपर की तरफ चढ़ जाता है, जिसके कारण ये दिक्कत होता है। और दूसरा देखिए बैक साइड पे यहाँ पे देखिए टैक्स होता है, दोनों साइड पे देखिए यहाँ पे टैक्स होता है। ये टैक्स आपको जरूर देना है, कोई भी डिजाइन का हो कोई भी ब्लाउज हो, आपको बैक साइड पे ये टैक्स जरूर देना है। और ये जो टैक्स है आपको टू फोल्ड में देखिए इस तरह से टू फोल्ड में ये हाफ इंच का होना है, इससे कम आपको नहीं देना है। ये आपके ब्लाउज की बैक साइड में फिटिंग्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है। और दूसरी बात देखिए यहाँ पे फिटिंग्स आपको कैसे देना है। कमर पे आपको जितना फिटिंग्स चाहिए उसी हिसाब से देना है। यहाँ पे आपको लूजिंग नहीं देना है, छाती पे आपको लूजिंग देना है, लेकिन यहाँ पे आपको लूजिंग नहीं देना है, जितना है उतना ही लेना है। दूसरी बात देखिए अगर कटोरी ब्लाउज होता है उस टाइम पे शोल्डर से जो बास्ट पॉइंट होता है बास्ट पॉइंट पे आपको सही होना है। अगर सही तरीके से बास्ट पॉइंट नहीं होता है उस टाइम पे अगर बास्ट पॉइंट कम होता है तब जो फ्रंट साइड है ऊपर की तरफ चढ़ जाता है, तब आप नीचे की तरफ खींचते हो, जब यहाँ से आप यहाँ से खींचते हो उस टाइम पे ये जो बैक साइड है यह फ्रंट की तरफ आ जाता है, तो जिसके कारण आपके ब्लाउज पे दिक्कत होता है। तो जो लोग मेरे blouse cutting वीडियो देखते हैं उम्मीद है उनको ये दिक्कत नहीं होता है। तो अगर आपने मेरे blouse cutting वीडियो फॉलो नहीं किया तो जरूर एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपके ब्लाउज पे दिक्कत नहीं होगा। तो ये कुछ नॉर्मल tips था जो आपको blouse cutting और स्टिचिंग करते वक्त ध्यान में रखना है। इस तरह से कटिंग स्टिचिंग करने से आपकी ब्लाउज पे ये प्रॉब्लम नहीं होगा। तो उम्मीद है आपको थोड़ा बहुत हेल्प हो गया होगा। जो लोग बिगिनर है उनके लिए स्पेशली ये वीडियो है। इसके बाद भी अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है आप हमें जरूर कमेंट में बोल सकते हो। और एक बात, मेरे चैनल पर जो प्लेलिस्ट है उसमें देखिएगा बेसिक टेलरिंग क्लासेस का एक प्लेलिस्ट है, उसमें इसके ऊपर एक वीडियो है, तो आप लोग वो वीडियो एक बार जरूर चेक कीजिएगा, उसमें उसका पूरा डिटेल्स दिया हुआ है। वीडियो पसंद आने पे एक लाइक जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मुलाकात होगा दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।